नमस्कार, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को शेयर करना ज़्यादा और कमेंट बॉक्स में लिख कर बताया करो भाई वीडियो कैसी लगी कैसे नहीं। जनता शक्ति यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़। भाई वार्ड नंबर 7 की जो ब्लॉक समिति की गिनती थी गांव रायचंदवाला और दिलवाला की, वो आपके सामने रखेंगे किसको कितने वोट मिले। यहाँ पर टोटल पहले वो जो कैंडिडेट था पहले नंबर पर उसको को था अजय, उसको मिले 22। यहाँ पर चार मशीनों द्वारा मतदान हुआ था। <coughs> उसको एक पर एक मिला, दूसरे पर 19, तीसरी पर ए दो और चौथी पर 0। चार मशीनों का कैंडिडेट था, एविंग मशीनों का। दो रायचंदवाला में रखी हुई थी, दो बूथा पर, दो बूथा पर दिलवाले में रखी हुई थी। उनमें उसमें से पहले नंबर पर जो एक मशीन खुली उसके अंदर मिला उसको एक वोट, दूसरे पर 19, तीसरे पर 2, उसको मिले 22 अजय, जो रायचंदवाला और दिलवाला वार्ड नंबर 7 ब्लॉक समिति की गिनती थी। यहाँ दूसरे पे था कप्तान सिंह, उसको पहले पर एक मशीन पर मिले 29, दूसरी पर 36, तीसरी पर 5, चौथी पर 0। इसके कुल मिलाकर हुए 70 वोट। तीसरे नंबर पर था रमेश कुमार, गांव रायचंदवाला से, इसको पहले पर मिले 515, दूसरी पर तीन सौ उनसठ, तीसरी पर 12 और चौथी पर 11। इसके मिलाकर हुए आठ सौ सतानवे वोट। चौथे नंबर पर था रामफल, इसको मिले एक पर एक सौ अड़तीस, दूसरी दूसरी पर एक सौ पिचासी, चौथी तीसरी पर तीसरी पर चार और चौथी पर मिले इसको एक वोट। ये मिलाकर हुए इसको तीन सौ अट्ठाईस वोट हुए रामफल के। पांचवें नंबर पर था संदीप, संदीप इसको मिले पहली पर सत्रह, दूसरी पर चौबीस, दो तीसरी पर दो सौ चौंसठ और तीसरी पर तीन सौ नौ। इसके हुए छह सौ चौदह वोट संदीप के, जो ये दिलवाले से प्रत्याशी था। गांव रायचंदवाला और दिलवाले की यह ब्लॉक समिति गिनती की वो है जिसको जितने वोट मिले। नंबर छः पर छः पर था संदीप पंडित, इसको मिले पहले पर सोलह, तीसरे दूसरे पर तिरासी, तीसरे पर दो सौ छियालीस और चौथे पर एक सौ नब्बे। संदीप पंडित को मिले पाँच सौ पैंतीस वोट।
जो कि सात नंबर पर था नोटा, एक ही वोट आया नोटा, जो कि वो दिलवाले से, और किसी ने भी कोई नोटा बटन नहीं दाबिया। इनके कुल मिलाकर चौबीस सौ सड़सठ वोट हुए। इसमें जीत हुई रमेश कुमार की, जो रायचंद वाले से प्रत्याशी था, वो अपनी किस्मत आजमा रहा था, उसको बहुत बढ़िया जीत मिली। उसके कुल वोट आठ सौ सतानवे वोट आए। और दूसरे नंबर पर था दिलवाले से जो संदीप पंखे का निशान था उसका, और रमेश का घड़ी का निशान था। घड़ी वाला रमेश है जो वो जीता जीता और जो पंखे वाला था वो दूसरे नंबर पर आया। उस सौ दो सौ तिरासी वोटों से जो पंखे वाला था संदीप वो हार गया, और जो घड़ी वाला था रमेश वो दो सौ तिरासी वोटों से जीत गया। इसमें कुल कैंडिडेट छः थे जो वार्ड नंबर सात में जो किस्मत आजमा रहे थे, दो दिलवाले के थे और चार रायचंदवाला के थे। पहले नंबर पर अजय, फिर कप्तान सिंह, फिर रमेश, रामफल, संदीप और संदीप पंडित। ये दो दिलवाले संदीप संदीप थे जो ये दो दिलवाले के थे वार्ड नंबर सात। या तो है वार्ड नंबर सात की गिनती जो हमने आपको सुनाई और प्रत्याशी बताए कौन कितने वोट, किसने कितने वोट लिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और प्लीज़ वीडियो के कमेंट में बताना जो प्रत्याशी जीतता है वो सही जीतता है, अच्छा है या नहीं है, और कोई कमी है उसमें या जो भी है, आगे उसने क्या काम करना चाहिए वो कमेंट बॉक्स में इस वीडियो में लिख के बताना भाई आगे उसने अब जीत गया वो सबके लिए उसको मुबारक बात है। और उसको मैंने जीतने के लिए जो भी मान ले उस पर काम क्या करवाना चाहते हैं क्या नहीं, रोड मान ले उस पर क्या क्या कोई भी सलाह देना चाहता है कमेंट बॉक्स में लिख कर दे।